इस्राइल लेबनान तनाव के बीच एक और मोर्चे से चौखा देने वाली तस्वीर साथ आई है सीरिया बॉर्डर पर तुर्की और रूस ने जॉइन पैट्रोलिंग शुरू कर दी है तुर्की के राश्पती एर्दा आन का ये एक्शन उसके बात हुआ है जब उन्होंने कहा था कि वो जरूगत पड़ी तो इस्राइल को उसके घर में घुसकर मारेंगे तुर्की नेटो को सदच्य देश है और पूरा नेटो अमेरिका समेथ इस्राइल के पक्ष में खड़ा दिखाई दी रहा है सवाल है क्या एर्दा आन के दिमाग में नेटो में फूट का प्लान चल रहा है दुनिया में अपनी सैनिक ताकत से दोश्मनों में खौफ पैदा कर देने वाला संगठन दुनिया के 32 अमीर देशों का सैनिक संगठन दुनिया भर में हध्यारों की सप्लाई करने वाला संगठन अमेरिका जिस संगठन पर करता है गर्व उस संगठन बे अब पढ़ सकती है फूर्ट टूटेगा नैटो तोडेंगे एर्दोवान ग्रिह युद्ध की आग में जुलस्ते देश सिरिया के उतरी सीमा पर तूर्की और रूस ने जॉइंट पेट्रोनिक शुरू करती है अमेरिका का टॉप एजेंडा है सवाल है तुर्की जो की नैटो का सदस देश है सिरिया के बशारल असद के समर्थन में और इसके लिए रूस का साथ क्यों दे रहा है क्या तुर्की के राष्टपती अर्दवान के दिमाग में नैटो में खुट का कोई बड़ा प्लैन चल रहा है तुर्की के अर्दवान और रूस के राष्टपते पुदिन के बीच की अंडरस्टेंडिंग समझे बिना ये समझपाना मुश्किल है कि नैटो का मेंबर होने के बावजूद तुर्की अक्सर अमेरिका के खिलाफ क्यों खड़ा दिखता है क्यों दुनिया भर के एक्सपर्ट मानते हैं कि तुर्की भले ही नैटो का सदस्य है लेकिन उसकी सानुभूती अमेरिका विरोधी देश इरान, रूस, लिबनान, यमन, फिलिस्तीन, चीन और उत्तर कोरिया जैसे देशों के साथ दिखती है इसके पीछे की वज़ा को समचना बहुत जरूरी है क्योंकि तुर्की वो देश है जो इरान, इस्रेल के तराओं के बीच ही नहीं, यूक्रेन, रूस, के युद्ध के बीच भीच भी बहुत बड़ी भूमिगा निभाने की सिती में है तुर्की वो देश है जिसके राष्टपतिय दुआ ने खुलकर दो टुक शब्दों में कहा कि वो हमास के समर्थम में इस्रेल के भीतर भुसकर हमला कर सकते हैं जाहिर है ये जवाब किसी और को नहीं, बलके नैटो के लीडर अमेरिका को है तुर्किय वो देश है जो यूक्रेन रुसी युद में रुस के साथ खड़ा दिखता है तुर्की ही वो देश है जहा रुसी उक्रेन युद युद अशुरू होने के बाद मुतिन अंकारा पहुचे थी शांती समझोते के लिए लिहाजा तुर्की के हर कदम पर पूरी दुनिया की नजर होती है इसलिए तुर्की अगर नए ठंक से रूस के साथ मिलकर सिरिया बॉडर पर गश्क लगा रहा है तो ख़वर बड़ी बच जाती है क्योंकि तुर्की उसका समर्थन कर रहा है जिसका विरोध नैटो करता है लिहाजा सवाल उठता है कि क्या चूटेगा नैटो तोड़ेंगे एर्दवान एर्दवान और फुतिर के बीच जबरदस्त बांडिंग है इस वक्त रूस को तुर्की जैसे देशों की जरूरत भी बहुत है तुर्की नैटो के भीतर बैटकर रूस का समर्थन करने वाला अकेला देश है और जो हालात इस समय रूस के कुर्सक में पैदा हुए है उससे उक्रेणी सेना ने कुर्सक में बरें तीसरे पूल को भी गिरा दिया है युक्रेण के वायू सेना कमांडर माइकोला ओलेश्यूक ने इसके पुष्टि की है ये सभी पूल कुर्सक के ग्लुसकोवस्की जिले में सीम नदी पर बने थे अलजाजीरा के मताविक इन सभी पर असर पड़ेगा। सुझ्जा पर खब्जा कर लिया है युक्रेणी सेना रूस में 35 किलोमीटर अंदर तक खुश चुकी है सलेंसकी ने वीडियो संदेश में कहा कि सुझ्जा में अब युक्रेणी मिलीटरी कमांडेंट का सेंटर खुल चुका है 6 अगस्त को युक्रेणी ने रूस के कुर्स के लाके पर हमला किया था युक्रेणी सेना ने 15 दिनों में रूस के बिरानबे गाओं पर खब्जा कर लिया है यूक्रेन के आशानक हमले के बाद दो लाग से जादा रुसी नागरीकों को अपने घरों से भागने पर मजबूर होना पड़ा है धाई सालों के युद्ध में इस तरह के पलटवार के आशंका फुतिन को शायद ही होगी फुतिन अपने सैनी कमांडरों के साथ मेचिंग पर मेचिंग कर रहे हैं फुतिन यूक्रेन पर कबजा करने निकले थी और अब अपनी ही जमीन के लिए लड़ रहे हैं वो भी अपने से बहुत कमजोर देश यूक्रेन से क्यों इसे लिए क्योंकि यूक्रेन जमीन पर बस लड़ता दिख रहा है उसके पीछे की ताकत वो नैटो है जो हत्यास सप्लाई कर रहा है जो जलेंस्की को हर संभो मदद कर रहा है और वो किसलिए क्योंकि रूस की सीमा से सटे देश यूक्रेन में संकठन का विस्तार हो सके यूक्रेनी वेब साइट कीव इंडिबेंडेंट के मताबिक यूक्रेनी सेना के जनरल स्टाफ ने दावा किया है कि 24 फरवरी 2022 को यूक्रेन पर हमले के बाद से 6,3,000 रूसी सेनिक अपनी जान कवा चुके हैं जनरल स्टाफ ने टेली ग्राम पर कहा कि यूक्रेनी ने पिछले 2.5 साल में रूस के 8,552 टैंक्स, 16,542 बक्तरबंद गाडियां, 17,216 आर्टिलरी सिस्टम, 1166 रॉकेट सिस्टम, 928 एर डिफेंस सिस्टम, 366 हवाई जहाज, 328 हेलिकॉप्टर, 13,902 ड्रोन, 28 जहाज और एक सम्मरीन वरबाद हो चुके ही, यूक्रेन के जनरल स्टाफ के दावे की पुश्टी नहीं की जा सकती, लेकिन कुर्स की तबाही की तस्वीरें तो कम से कम सच दिखा रही है, कि पुटिन किस कदर सेलेंस्की की फाज के हमलों से बेचैन ही, ऐसे में ही तुर्की जैसे द दुश्मन देश रूस के साथ गलबाहियां करें, ये समझने के लिए आपको तूर्की के नैटो तोड़ो वाली ररण नीती की डिचेल समझनी होगी, इसलामिक नीतियों पर चलने वाले अर्दवान दोहजातीन में सत्ता में आने के बाद से ही, इसरेल के खिलाफ मुकर र उसको लेकर मानती हैं कि एक ऐसा समू है जो अपनी जमीन और लोगों के लिए लड़ रहा है, तो मद्यपूर में अपनी इसलामिक नीतियों के कारण एर्दवान हमास के साथ खड़े हैं, जिसका अमेरिका विरोध करता है, अमेरिकी सेंटर कमांड के मुताबिक अब्दु मग की आतंकी संगठन अलकाइदा में एक बड़ा खड रखता था, इसके कारण अमेरिका उसे अपने देश के लिए सीधा खतरा मानता रहा है, खुरास अलदीन की एक मरत्वा कांशा, अमेरिका और पश्रमी देशों के खिलाफ हमले करने की है, तूर्की के हित नैटो संग खिली देह